हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में bpsc rajnish Kumar सर का सेट 12 को शुरू करेंगे। सेट 11 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। इससे पहले चैनल पर rukmini प्रकाशन का वॉल्यूम 1 हमने कंप्लीट करा दिया है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसमें टोटल 15 Practice Set है, आपको मिल जाएगा। तो चलिए बारहवां सेट को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, 15 जुलाई 2021 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने रुद्राक्ष का उद्घाटन किया। रुद्राक्ष है अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता एवं कन्वेंशन सेंटर है। जुलाई 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में 2.87 हेक्टेयर में फैले रुद्राक्ष नाम के अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता एवं कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन 30 जून 2021 के विश्व का सबसे कम आयु का शतरंज खिलाड़ी शतरंज का प्रथम ग्राउंड मास्टर बना? जीएम अभिमन्यु मिश्रा। विश्व का वह एकमात्र क्रिकेटर जिसने टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में 14,000 से अधिक रन बनाए हैं, Chris Gayle. Option B right answer हो जाएगा क्रिस गेल। दोस्तों आपको 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का, फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट कीजिएगा 150 में से आपका स्कोर कितना रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस देश की सरकार ने अपने नागरिकों को वायरस पासपोर्ट जारी किया? चीन सरकार। किस भारतीय पत्रकार की अफगानिस्तान में 15 जुलाई 2021 को गोली लगने से मृत्यु हो गई? दानिश सिद्दीकी की। भारत सरकार द्वारा 5 जुलाई 2021 को नवगठित राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया है? डॉक्टर अनिल खुराना को। ऑप्शन सी होगा। राज्यसभा में सदन के नेता हैं पीयूष गोयल। ऑप्शन डी होगा। राज्यसभा में सदन का नेता पीयूष गोयल 14 जुलाई 2021 को नियुक्त किया गया। भारत की किस महिला भारोत्तोलक खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक खेलों में प्रथम पदक जीता? मीराबाई चानू ने। देश के किस राज्य में पहला अपुष्पी पादप गार्डन का उद्घाटन किया गया? उत्तराखंड में। चौहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री का सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म का गोल्डन आई अवार्ड प्राप्त हुआ? A night of knowing nothing. विश्व की पहली विश्व टेस्ट चैंपियन 2021 न्यूजीलैंड ने फाइनल में किसे हराकर जीता? भारत को हराकर। ऑप्शन बी हो जाएगा भारत। अत्यधिक ठंडे मौसम वाले किस देश में जून 2021 के अंतिम सप्ताह में तापमान 39.5 डिग्री सेल्सियस के रिकॉर्ड स्तर तक पहुंच गया? कनाडा में।
अभी हाल ही में भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना की शुरुआत हुई आंध्र प्रदेश में। कोंकण सैन्य अभ्यास किन दो देशों के सेनाओं के बीच आयोजित किया जाता है? भारत और ब्रिटेन के बीच। 18 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार ने प्रदेश में गोर गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया? हरियाणा सरकार ने। गोरखनाथ समुदाय के आग्रह पर हरियाणा की सरकार ने गोरख धंधा शब्द पर प्रतिबंध लगा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को इनमें से किस परीक्षा में के लिए अंतिम अंतरिम आदेश पारित कर इसकी इजाज़त दे दी है? एनडीए परीक्षा में। हाल ही में वनस्पति वैज्ञानिकों के एक समूह ने किस द्वीप समूह में एक अम्ब्रेला हेड वाली शैवाल प्रजाति की खोज की है? अंडमान और निकोबार में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता को मंजूरी दी? अमेरिका, भारत और अमेरिका। किस राज्य सरकार ने अगले दस वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम को संरक्षण देने की घोषणा किया है? ओडिशा सरकार। इनमें से किस सोशल मीडिया संस्था ने तालिबान और उसके समर्थन करने वाली सभी सामग्री पर प्रतिबंध लगा दिया है? फेसबुक ने। भारत नेट कार्यक्रम के तहत भारत के 6 लाख गांवों की किस साल तक इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाएगी? 2024 तक। निम्न में से किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है? छत्तीसगढ़ ने। ऑप्शन सी हो जाएगा। इस योजना के तहत 12 लाख भूमिहीन मजदूरों को 6000 रुपये प्रदान किए जाएंगे। जून जुलाई 2021 में स्थापित होने वाले बैड बैंक की विधिक नाम क्या है? National asset reconstruction company limited. 31 मार्च 2021 की स्थिति के अनुसार विश्व के किस देश के पास अधिकतम अधिकृत अधिकृत स्वर्ण स्टॉक है? यूएसए के पास। 2021 से 30 दशक को किस विषय पर संयुक्त राष्ट्र दशक के रूप में मनाया जाएगा? पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। पंचविश ब्राह्मण संबंधित है। सामवेद के साथ पंचविश ब्राह्मण और छंदोग्य उपनिषद है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सामवेद के साथ। किस वायसराय ने आर्थिक सुधार के तरफ भी ध्यान दिया और ब्रिटिश अर्थशास्त्र विल्सन को भारत बुलाया?
लॉर्ड कैनिंग ने। ऑप्शन डी हो जाएगा। कैनिंग ने आर्थिक सुधारों पर भी ध्यान दिया और ब्रिटिश अर्थशास्त्री विल्सन को भारत बुलाया। बोर्ड ऑफ रिवेन्यू की स्थापना की थी वॉरेन हेस्टिंग ने। राजस्व सुधारों के अंतर्गत बोर्ड ऑफ रिवेन्यू की स्थापना की। ऑप्शन बी हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग्स ने। भारत में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? भारतीय में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? लोथल। ऑप्शन बी हो जाएगा। लोथल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में डॉक्टर एस राव ने एस आर राव ने किया। यह संदर्भ स्थल आधुनिक भारत के गुजरात प्रांत के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। गुप्त सम्राट जिसने हूणों को पराजित किया था? स्कंदगुप्त। ऑप्शन सी होगा। स्कंदगुप्त के काल में हूणों के आक्रमण हुए जिसे स्कंदगुप्त ने बुरी तरह पराजित किया। इसकी जानकारी के स्रोत जूनागढ़ एवं भीटरी शिलालेख हैं। कल्हण की पुस्तक का क्या नाम है? कल्हण द्वारा संस्कृत भाषा में रचित पुस्तक राजतरंगिणी इतिहास का मानक ग्रंथ है। ऑप्शन डी हो जाएगा राजतरंगिणी। किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित हैं? जूनागढ़ अभिलेख में। ऑप्शन ए हो जाएगा। शक शासक रुद्रदामन के बारे में जानकारी जो है उसके जूनागढ़ या गिरनार के अभिलेख से प्राप्त होती है। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? अस्सी वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में गौतम बुद्ध की मृत्यु या मोक्ष, जिसे महापरिनिर्वाण की संज्ञा दी गई है। ऑप्शन सी होगा कुशीनारा में। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? सारनाथ में। ऑप्शन बी होगा। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म उपदेश जो है वो बनारस के पास सारनाथ में दिया। उनके इस उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? राजगिरी, गिरिव्रज। भारतीय पुनर् भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राममोहन राय को कहा जाता है। ऑप्शन डी होगा राजा राममोहन राय। स्वराज दल की स्थापना किसने की? स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923 ईस्वी को इलाहाबाद में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने किया। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 ईस्वी में एच एस ऑलकॉट एवं मैडम ब्लावेट्स्की ने रूस में की थी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैडम ब्लावेट्स्की एवं कर्नल ऑलकॉट। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी?
गीता रहस्य। सल्तनत काल के सिक्के टंका, ससगनी एवं जीतल किन धातुओं के बने थे? चांदी, तांबा के बने थे। ऑप्शन ए हो जाएगा। इल्तुतमिश ने जीतल यानी तांबे के सिक्के तथा टंका यानी चांदी का सिक्का का प्रचलन करवाया। फिरोज शाह तुगलक ने एक नवीन प्रकार के सिक्के ससगनी का प्रचलन किया। बारह मासा की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत में वर्णित बारह मासा हिंदी का संभवतः प्रथम बारह मास है। वर्ष भर के बारह महीने में नायक नायिका की श्रृंगारिक विरह एवं मिलन की क्रियाओं के चित्रण को बारह मास नाम से संबोधित किया जाता है। ऑप्शन सी होगा मलिक मोहम्मद जायसी। जवाबीत का संबंध किससे था? राज्य कानून से। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? कंधार। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच जो है झगड़े की जड़ कंधार थी। दू अस्पा सिंह अस्पा प्रथा किसने शुरू की थी? जहांगीर ने शुरू की थी। इनमें से कौन गदर पार्टी का पहला सभापति है? गदर पार्टी का जन्म अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोरिया में 1913 ईस्वी में अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से किया गया था। गदर पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष सरदार मोहन सिंह भाकना थे। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा मोहन सिंह भाकना। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का प्रधान सेनापति कौन था? लॉर्ड वेवेल। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में महात्मा गांधी को बंदी बनाया गया था। कहाँ पर? भारत छोड़ो आंदोलन के प्रारंभ के साथ ही 9 अगस्त 1942 को बम्बई में महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा बम्बई में। लंदन में माइकल ओ डायर को गोली से मारने वाला क्रांतिकारी कौन थे? उधम सिंह। लंदन में 13 मार्च 1940 को जलियांवाला बाग का बदला लेने के लिए जनरल डायर को पंजाब के क्रांतिकारी नेता उधम सिंह ने गोली मारकर हत्या कर दी। कौन से वायसराय के काल में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना हुई थी? लॉर्ड रीडिंग के काल में। ऑप्शन डी होगा वायसराय लॉर्ड रीडिंग के काल में 27 सितंबर 1925 को नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना हुई थी। फतेहपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? फतेहपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व अजीमुल्ला ने किया था, जिसे अठारह सौ अंठावन में रेनार्ड ने दबा दिया था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा अजीमुल्ला ने किया था।
साइट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है। साइट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत जो है वह खट्टे फल, नींबू, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। खाद्य पदार्थों वो इसका जो इस्तेमाल है खाद्य पदार्थों, दवाओं के बनाने में तथा कपड़ा उद्योग में धातुओं की सफाई में इसका प्रयोग किया जाता है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत हराक्सीस है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, हराक्सीस। सल्फ्यूरिक एसिड का उपयोग पेट्रोलियम शोधन, विस्फोटक, रंग एवं औषधियाँ ये बनाने में किया जाता है। एसिटिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है। एसिटिक अम्ल जो है फलों के रसों से सुगंधित तेलों, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, फलों के रसों से, फलों के रसों सुगंधित तेलों से प्राप्त किया जाता है। एसीटोन एवं खट्टे पदार्थ बनाने में तथा विलायक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। पादप कोशिका, पादप कोशिका से संबंधित कौन सी बात गलत है? पहला देखिए, पादप कोशिका में तारकाय नहीं होता, तो ये सही है। इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, ये भी सही है। इनमें कोशिका भित्ति नहीं होता, तो ये गलत है और आपको गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है। जंतु कोशिका से संबंधित कौन सी बात गलत है? इसमें तारकाय नहीं होता, ये गलत है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। जंतु कोशिका में तारकाय उपस्थित रहता है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? इसके डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन होती है, ये गलत है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। प्रोकैरियोटिक कोशिका के डीएनए में प्रोटीन नहीं होती है। अनुवांशिक पदार्थ साइटोप्लाज्मा में बिखरा रहता है। यूकैरियोटिक कोशिका से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? इसमें कोशिका भित्ति प्रोटीन, वसा तथा स्टार्च की बनी होती है। ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये गलत है तो गलत को ही चुनना है। यूकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। इसमें राइबोसोम 805 प्रकार के होते हैं। डिप्थीरिया रोग निम्न में से किस अंग को प्रभावित करती है? श्वसन नली को प्रभावित करती है। विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? आमीटर में नापी जाती है। विद्युत धारा जो है आमीटर में नापी जाती है। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है। ग्रीन हाउस गैस वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और अंततः भूमंडलीय ऊष्मीकरण के लिए उत्तरदायी होती है। इनमें सबसे ज़्यादा उत्सर्जन carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, वाष्प ओजोन ये सब होता है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए मिला?
प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका का शक्ति स्रोत होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। एड्स निम्न कारणों में से किसके द्वारा होता है? एड्स विषाणु जनित रोग है, यह प्रतिरोधक क्षमता समाप्त करती है। ऑप्शन सी हो जाएगा, विषाणु के कारण। आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। दाब की इकाई क्या है? न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभिव्यक्त होता है? गैस में द्रव। ऑप्शन ए हो जाएगा, गैस में द्रव। दोस्तों चैनल पर marksman bpsc का न्यू Practice Set स्टार्ट कर दिया गया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और Edu Teria bpsc के लिए नया Practice Set आया है, वो भी चैनल पर स्टार्ट कर दिया गया है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। निम्नलिखित समूह में से कौन इंद्रधनुष के रंगों का सही क्रम है? नीला, हरा और पीला। इनमें से कौन सा सदिश राशि है? संवेग। संवेग जो है ये सदिश राशि है। न्यूटन न्यूटन के गति के पहला नियम को क्या कहा जाता है? जड़ता का नियम कहा जाता है। जेट इंजन का कार्य किस सिद्धांत पर करता है? रेखीय संवेग संरक्षण पर करता है। रेखीय संवेग संरक्षण सिद्धांत पर जेट इंजन जेट इंजन जो है वो कार्य करता है। क्यों वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है? जल में पृष्ठ तनाव होता है इसलिए। बाल किस प्रोटीन का बना होता है? केराटिन का। प्रति कितने वर्ष पश्चात राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य पद निर्वित निवृत्त होते हैं और एक तिहाई नए नए सदस्य उनके स्थान पर चुने जाते हैं? राज्यसभा में सदस्य छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं, जिनमें एक तिहाई सदस्य हर दो वर्ष में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा दो वर्ष। राज्यों की विधानसभा को कितनी समयावधि के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना पड़ता है? इसके लिए कोई समय सीमा निश्चित नहीं है। ऑप्शन डी हो जाएगा, कोई समयावधि समय अवधि जो है वो निश्चित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहबानो केस में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को निष्प्रभावी करने के लिए संसद ने हस्तक्षेप कर कानून को बदला था। इस घटना के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? राजीव गांधी।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है? संविधान की प्रस्तावना को केवल एक बार संशोधित किया गया है, वह बिहार बयालीसवां संविधान संशोधन है। ऑप्शन बी हो जाएगा केवल एक बार। न्यायिक पुनरावलोकन से तात्पर्य है। न्यायिक पुनरावलोकन से तात्पर्य है विधायिका तथा कार्यपालिका के कार्यों की संवैधानिक वैधता के लिए न्यायपालिका द्वारा समीक्षा। किसकी संस्तुति के आधार पर राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है? किसी की संस्तुति या अनुमति की आवश्यकता नहीं है। भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकट में सेवा के लगा सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को। किस संविधान संशोधन द्वारा भूमि सुधार कानूनों को वैधानिक बनाया गया और मुआवजा देकर राज्य के द्वारा अधिग्रहण की व्यवस्था की गई? सत्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था। मौलिक अधिकारों संबंधित विषय संविधान के किस भाग में है? संविधान के भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन बी हो जाएगा भाग तीन में। सौर मंडल का एकमात्र उपग्रह जिसका अपना वायुमंडल टाइटन है। ऑप्शन ए हो जाएगा टाइटन। यदि पृथ्वी से वायुमंडल हटा दिया जाए तो दोनों अपरिवर्तित होगा। ऑप्शन ए हो जाए, ऑप्शन सी हो जाएगा दोनों जो है अपरिवर्तित होगा। यदि पृथ्वी से वायुमंडल हटा दिया जाए तो दिन या रात के छोटा या बड़ा होने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि दिन या रात्रि का होना पृथ्वी के अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुका होने के कारण सूर्य के उत्तरायण या दक्षिणायन के कारण है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा दोनों अपरिवर्तित रहेगा। जर्मनी एवं पोलैंड के बीच सीमा रेखा क्या कहलाती है? हिंडेनबर्ग रेखा। ऑप्शन ए हो जाएगा हिंडेनबर्ग रेखा। उत्तरी एवं दक्षिणी कोरिया के मध्य सीमा को किसके द्वारा अंकित किया गया है? अड़तीसवीं समानांतर रेखा के द्वारा। उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों का विभाजन करती है? यूएसए और कनाडा का विभाजन करती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा होकर गुजरती है। प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। मैंग्रोव जंगलों के विषय में इनमें से कौन सा कथन गलत है?
उच्च ज्वार के दौरान सुंदरी पेड़ों की जड़ों को खारे जल में डूबा होना चाहिए, ये गलत है। पृथ्वी की ओजोन की परत प्राणियों के लिए उपयोगी होती है क्योंकि क्योंकि यह उन्हें सूर्य की अत्यधिक पराबैंगनी किरणों से बचाती है। हवाई जहाज प्रायः खाली स्थान में उड़ते हैं। हवाई जहाज समताप मंडल में उड़ते हैं। हिमताप तब होता है जब जब वायु को ओशांक हिमांक से नीचे आ जाता है। कोहरा बनने की संभावना कब प्रबल होती है? गर्म धारा एवं शुष्क ठंडी धारा बहती है तब। प्रातःकाल काफी मात्रा में ओस बनने का कारण है, ऐसा क्यों होता है? साफ आसमान और शांत हवाएं के कारण। पक्षाभ मेघ का अर्थ है उच्च मेघ, ऑप्शन सी होगा उच्च मेघ। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय रोम इटली में है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा रोम इटली में। इसकी स्थापना 1945 ईस्वी में हुई। केपन्स ऑफ पीस पुस्तक के लेखक कौन है? राज चेंगप्पा, ऑप्शन डी होगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। राष्ट्रीय गान जन गण मन की गायन अवधि है, ऑप्शन बी सी हो जाएगा बावन सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राज सिंह राजनाथ का सिंह स्तंभ को कब अपनाया गया? कब अपनाया? 26 जनवरी 1950 को, ऑप्शन ए हो जाएगा 26 जनवरी 1950। तट रक्षा बल की स्थापना कब हुई थी? तट रक्षा बल की स्थापना 1978 ईस्वी में हुई। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। कृत्रिम नभमंडल स्थित है। कृत्रिम नभमंडल उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है, ऑप्शन बी हो जाएगा भुवनेश्वर में। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान स्थित है, ऑप्शन ए हो जाएगा लखनऊ में स्थित है। विद्युत अनुसंधान और विकास संस्थान कहाँ स्थित है? बड़ोदरा में स्थित है, ऑप्शन सी हो जाएगा बड़ोदरा। राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? 12 नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद देखिए ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो इसको आप आराम से सॉल्व कीजिए। इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। बयालीस इंटू दो सौ उनतीस भागा नौ हज़ार दो सौ इकसठ to the power one by third equal to कितना आएगा? तो चार सौ अंठावन आएगा।
फोर रूट अंडर छः सौ पच्चीस क्यूब इक्वल टू कितना आएगा? एक सौ पच्चीस आएगा। यदि x का तैंतीस पूर्णांक वन बाई थर्ड प्रतिशत इक्वल टू ग्यारह हो तो x का मान क्या होगा? X का मान जो है तैंतीस होगा। Limit x tends to zero a to the power x minus b to the power x by x का मान है, तो इसका मान जो है log a a by b है। वर्तमान जन्म दर प्रति हजार बत्तीस है जबकि मृत्यु दर प्रति हजार ग्यारह है। जनसंख्या बढ़ोतरी के संदर्भ में निवल वृद्धि दर प्रतिशत में दी गई है, कितना प्रतिशत? टू पॉइंट वन प्रतिशत। ए और बी मिलकर किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी और सी मिलकर इसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं तथा सी और ए मिलकर इसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं, तो ए बी और सी तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में कर सकते हैं? दस दिन में। यदि ए व बी दोनों समुच्चय ऐसे हो कि ए यूनियन बी में अठारह, ए में आठ एवं बी में अठारह सदस्य रहे तो ए इंटरसेक्शन बी के सदस्यों की संख्या चुने, पाँच होगा। यदि P by Q to the whole power n minus one equal to Q by P to the whole power n minus three तो एन का मान क्या होगा? एन का मान टू होगा। त्रिभुज पी क्यू आर में यदि एंगल पी इक्वल टू एक सौ बीस डिग्री और P Q equal to P R तो एंगल क्यू और एंगल जो आर है वो कितना होगा? तीस डिग्री और तीस डिग्री होगा। कोण क्यू और कोण आर दोनों तीस तीस डिग्री होगा। X square plus one by x square equal to क्या होगा यदि x plus one by x equal to तीन है तो सात होगा। प्रचलित कीमतों पर देश के सकल अर्थव्यवस्था के जीवीए में दो हज़ार बीस इक्कीस में कृषि तथा संबद्ध क्षेत्रों की हिस्सेदारी है, कितना प्रतिशत है? उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस से बीस में चना का सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य हैं कर्नाटक। देश में वर्ष दो हज़ार उन्नीस से बीस में सर्वाधिक दलहन और तिलहन उत्पादन करने वाले राज्य कौन सा है? राजस्थान। वर्ष दो हज़ार उन्नीस से बीस में देश का सर्वाधिक कुल खाद्यान्न उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश। पंद्रहवें वित्त आयोग के 2021 से 26 अंतिम रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार ने विभाजनीय करों का कितना हिस्सा राज्यों के बीच बांटने की स्वीकृति प्रदान की गई है? इकतालीस प्रतिशत। इनमें से कौन सी आर्थिक अधिसंरचना अधिसंरचना में नहीं आता है?
शिक्षा एवं स्वास्थ्य, बिजली, रोड, रेलवे, ये सब जो है आर्थिक अधिसंरचना के अंतर्गत आते हैं। शिक्षा और स्वास्थ्य सामाजिक अधिसंरचना के अंतर्गत आती है। सामाजिक अधिसंरचना में किसे शामिल नहीं किया गया है? तार, दूरसंचार को ऑप्शन सी हो जाएगा, तार या दूरसंचार आर्थिक अधिसंरचना आदि आर्थिक अधिसंरचना के अंतर्गत आते हैं। इनमें से भारत की राष्ट्रीय आय की सबसे बड़ी स्रोत क्या है? सेवा क्षेत्र। दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? पीसी महालनोबिस ने। राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुई? राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना जुलाई 1988 में सातवां पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। साधारण बीमा निगम की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुई थी? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन सी हो जाएगा। राष्ट्र साधारण बीमा निगम की स्थापना नवंबर 1972 में, यानी कि चौथी पंचवर्षीय योजना अवधि में हुई थी। भारतीय तकनीकी विकास एवं सूचना कंपनी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुआ था? सातवीं पंचवर्षीय योजना में भारतीय तकनीकी विकास एवं सूचना कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। जोखिम पूंजी एवं टेक्नोलॉजी निगम आरसीटीसी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में किया गया? पंचम पंचवर्षीय योजना में किया गया 1975 ईस्वी में। अंध संरचना पट्टेदारी एवं वित्त सेवा लिमिटेड किस पंचवर्षीय योजना अवधि में स्थापित हुई थी? सातवीं पंचवर्षीय योजना में 1988 में स्थापित किया गया था। राजकोषीय घाटा है। राजकोषीय घाटा बजटीय घाटे का योग और सरकार का बाजार ऋण तथा दायित्व है। जून 2021 में जारी नीति आयोग की एसडीजी भारत सूचकांक 2020 से 21 में स्वच्छ जल और स्वच्छता लक्ष्य में अंक है इक्यानवे अंक है। नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक 2020 से 21 में शांति, न्याय और मजबूत संस्थाएं के लक्ष्य में बिहार का अंक कितना है? तिहत्तर अंक है। हाल ही में आयोजित टोक्यो पैरालंपिक खेलों में बिहार के किस खिलाड़ी ने भाग लिया? टोक्यो पैरालंपिक खेलों में बिहार के निवासी प्रमोद भगत और शरद कुमार ने भाग लिया। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। टोक्यो ओलंपिक में पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम में बिहार का कौन सा खिलाड़ी था? विवेक सागर। वर्ष 2019 से 20 में बिहार राज्य की कुल प्राप्ति है एक दो लाख ग्यारह हजार पाँच सौ दो करोड़। वर्ष 2019 से 20 में बिहार राज्य का अपना राजस्व सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? 5.5 प्रतिशत। बिहार के किस जिले में कोकोलत जलप्रपात है? बिहार के नवादा जिले में ककोलत जलप्रपात है। ऑप्शन ए हो जाएगा नवादा। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी है? 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या दस दशमलव चार एक करोड़ है। ऑप्शन ए हो जाएगा दस दशमलव चार एक करोड़। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में शिशु लिंगानुपात कितना है? 935। 2011 में जनगणना के अनुसार बिहार के सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है गोपालगंज। किस शासक ने वैशाली के लिच्छवी राजकुमारी से विवाह किया था? गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी से विवाह किया था। ऑप्शन ए हो जाएगा चंद्रगुप्त प्रथम। बिहार में आदि मानव के उपस्थित के आरंभिक साक्ष्य किस युग के हैं? पूर्व प्रस्तर युग के। अकबर के समय में कहाँ के उज्जैनी राजा दलपत शाही ने विद्रोह किया था? जगदीशपुर। ऑप्शन ए होगा। जगदीशपुर के विद्रोह का दमन करने के लिए शाहबाज खान को भेजा गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय बिहार महिला सम्मेलन का चौथा सम्मेलन कहाँ हुआ था? गया में। ऑप्शन बी होगा। यह सम्मेलन गया के थियोसॉफिकल हॉल में 4 सितंबर 1930 को नंद किशोर लाल की पत्नी की अध्यक्षता में संपन्न हुई। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 5 जुलाई 1930 को कहाँ से गिरफ्तार किया गया? छपरा से। ऑप्शन बी होगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 6 महीने की सजा हुई। राजेंद्र प्रसाद 14 दिसंबर 1930 को कारावास की अवधि को पूरा कर जेल से रिहा हुए। निम्न में से कौन किसान नेता नहीं थे? Suryanath Chaubey. Option D right answer हो जाएगा। सूर्यनाथ चौबे क्रांतिकारी नेता थे। बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का 21वां अधिवेशन कहाँ संपन्न हुआ था? मोतिहारी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन 1922 में कहाँ हुआ था? गया में। ऑप्शन बी हो जाएगा। इस अधिवेशन की अध्यक्षता चितरंजन दास ने किया। राजेंद्र प्रसाद स्वागतकारिणी के सचिव थे। अधिवेशन के लिए गया के दक्षिण में तीनुई गांव को चुना गया था। चंपारण कृषि विधेयक को विधान परिषद में कब प्रस्तुत किया गया? 29 नवंबर 1917 को। बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही कौन होने वाले थे?
अनुग्रह नारायण सिंह। ऑप्शन डी हो जाएगा बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत, व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह होने वाले थे। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद होने वाले शहीद होने वालों में निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? सीताराम केसरी। ऑप्शन ए हो जाएगा सीताराम केसरी। दोस्तों आज के वीडियो में Dr Rajnish Kumar सर का बारहवां सेट कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और चैनल पर rukmini प्रकाशन का और Edu Teria bpsc का न्यू Practice Set आया है, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, या आप लिस्ट में जाके देख लीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।